रक्षा मंद्री राजनाज सिंग ने शुकरवार को कहा कि अगर आतमगादी भारत में शान्ती भंग करने या आतंकी गतिविद्यों को अंजाम देने की कोशिश करते हैं तो उन्हें करारा जवाब दिया जाएगा अगर वे पाकिस्तान भाग जाते हैं तो भारत उन्हें मानने के लिए पडोसी देश में घुस जाएगा राजनाज सिंग के टिपणी ब्रिटेन के गारजिन अकबार में पब्लिश रिपोर्ट के बाद आई जिसमें आरोप लगाया गया है कि भारत सरकार ने विदेशी धर् रहने वाले आतंगवादियों को खतम करने की रणनिती के तहट पाकिस्तान में कई लोगों की हत्या की सिंग ने ये भी कहा कि कोई भी आतंग की हमारे पडोसी देश से यदि हमारे भारत को डिस्टरब करने की कोशिश करेगा यहां पर आतंगवादी हरकते करेगा तो उसक मूत और जवाब देगे भारत अब मूग दर्शक नहीं रहेगा राजनात बोले प्रधान मंत्री ने जो भी कहा है वो बिल्कुल सच है भारत के पास वो ताकत है और पाकिस्तान को भी इसका एहसास होने लगा है राजनात ने कहा जो भी हो वे हमारे पडोसी देश है इतियास उठाकर देख लीजिए हमने आज तक दुनिया के किसी भी देश पर हमला नहीं किया और नहीं किसी देश की एक इंच जमीन पर कब जां करने की कोशिश की यही भारत की प्रक्रती रही है लेकिन अगर कोई भारत पर बार बार आखे दिखाता है भारत आकर अतंगवादी ग झाल